सारे कामों को समय पर पूरा करना, सारी चीज़ें व्यवस्थित करना, अपने लिए भी समय निकालना और बच्चों के लिए भी समय निकालना, ये काम बस गृहिणियाँ ही कर सकती हैं, उनसे अलग कोई और नहीं कर सकता है। चाहे आप वर्किंग हैं, चाहे आप हाउसवाइफ हैं, टाइम मैनेजमेंट हर किसी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम टाइम मैनेज के अनुसार काम नहीं करेंगे ना, तो हम सारे कामों को पेंडिंग छोड़ते रहेंगे और कोई एक आध ही काम हमारा पूरा होगा और हमें सबसे ज़्यादा टेंशन होगी। मेंटली हम परेशान रहेंगे कि भाई ये काम पड़ा है, ये पड़ा है, या हमने खुद को समय नहीं दिया, बच्चों को समय नहीं दिया। देखिए दोस्तों, सबसे ज़्यादा आलस ना हमें आता है मसालदानी को साफ़ रखने में, इसे वॉश करने में। तो जब ये मुझे रात को गंदी लग रही थी तो मैंने इसको रात में ही वॉश करके रख दिया। इसके जितने भी पार्ट्स थे सबको वॉश कर दिया और अब मैं इसके अंदर ना टिश्यू पेपर लगा रही हूँ, जिससे कुछ भी सामान गिरता है तो टिश्यू पेपर पे गिरे और फिर हम इसे झाड़ कर दोबारा साफ़ कर लें। जितने भी जार्स इसके अंदर लगते हैं, छोटी-छोटी कटोरियाँ, वो सब मैंने रात में वॉश कर दी थी, अच्छे से सूख गई हैं और सारे मसाले जो भी मैं यूज़ करती हूँ वो सभी मसाले मैं इसमें फिल कर दूँगी। लाल मिर्च, धनिया पाउडर और जो भी मसाले आप यूज़ करते हैं इसमें आप सारे फिल कर दीजिए। तो और इसके बाद ना आप इनको जब यूज़ करेंगे तो आपको एक तो साफ़ देखकर अच्छा लगेगा और आपको एक जो प्रेशर रहता है ना कि करना है करना है, वो भी आपके ऊपर नहीं रहेगा। तो इस तरीके से मैंने सारे मसाले अपने इसमें फिल कर दिए हैं और बाद में इसको हम मैं इसमें सारे रख देंगे। सारे मसाले, सारे जार, सारी कटोरियाँ इसमें अरेंज कर देंगे। देखिए साफ़ सुथरा कितना अच्छा लग रहा है और आलस को एक साइड रख के सारे काम समय पर निपटाने से सारी चीज़ें व्यवस्थित रहती हैं। बस हमें इतना ध्यान रखना है, है ना। अब इसको बंद करके हम रख देंगे इसकी जगह पर। किचन में हम अपना बहुत सारा समय बिताते हैं, दिन में 3 बार खाना बनता है और किचन में ज़्यादातर हमें समय औरतें जो हैं निकालती हैं, अपना बिताती हैं। ऐसे में अगर किचन आपको गंदा मिले तो आपका मन नहीं लगेगा किचन में और आपको लगेगा कि भाई फटाफट इसमें से निकलो, जिससे कि आधा काम आप जल्दबाजी में ही कर देंगे और सफाई से काम नहीं होगा और खाना भी उतना टेस्टी आप नहीं बना पाएंगे। तो यहाँ पर जब तक दूध बॉईल हो रहा था तब तक मैं ना सारे अपने जितने भी कैबिनेट्स के डोर हैं इन सबको अच्छे से क्लीन कर दूंगी कॉलिन की हेल्प से। देखिए दोस्तों, दूध ना मैं तेज़ करके, गैस तेज़ करके ही करती हूँ, हाई पे करके, और बाद में 5 मिनट के लिए सिम पे करके उसे बॉईल कर लेती हूँ बस। तो इतनी देर में जब तक दूध गर्म हो रहा है तब तक ये सारी चीज़ें, ये काम मैं निपटा लेती हूँ, जिससे कि मल्टीटास्किंग हो जाती है, एक ही समय पर कई सारे काम हो जाते हैं और किचन भी साफ़ सुथरा बना रहता है।
अब सारे जितने भी कैबिनेट्स हैं, उसके हैंडल्स हैं, जो भी सारी चीज़ें अच्छे से क्लीन कर देंगे और हमारा किचन ना एकदम साफ़ सुथरा और चमकदार हो जाएगा। सभी चीज़ों को मैनेज करने के लिए आपको ना टाइम का मैनेजमेंट करने के लिए लिखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप उन चीज़ों को नहीं लिखेंगे तो ऐसा होता है कि कई बार ना आपके दिमाग से चीज़ें निकल जाती हैं कि भाई कब क्या करना है, कौन से दिन क्या करना है, सामान क्या लेके आना है, कौन सी चीज़ खरीदनी है, कौन सी चीज़ हमारे पास है। तो ये सारी चीज़ें आप लिख के रखिए और फिर उसी हिसाब से आप काम कीजिए। देखिएगा कि कितना ज़्यादा फ़ायदा आपको मिलता है और आप कितने कम समय में अपने सारे काम ख़त्म कर लेते हैं। बहुत ही ज़रूरी टिप है। सर्दी है तो हेल्दी खाना भी खूब सारा हम खाते हैं और बनाते भी हैं। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ Besan ka halva. यहाँ पर मैंने दो बड़े चम्मच ना बेसन लिया है और उसमें घी डाल लिया है और अच्छे से अब हम इसे भून लेंगे। सिम पे करके हमें भूनना है, बिल्कुल स्लो फ्लेम हमें चाहिए, लो फ्लेम फ्लेम तो उस पर आपको इसको भूनना है थोड़ा पाँच दस मिनट के लिए। और देखिए दोस्तों, मैं ना बिल्कुल सिंपल तरीके से हलवा यहाँ पर बना रही हूँ। कई तरीके हैं, अलग-अलग तरीके से बनाती हूँ, लेकिन आज मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बना रही हूँ। ये देखिए बेसन यहाँ पर ऑलमोस्ट भुन रहा है और अब ये भुन चुका है। तो यहाँ पर अब मैं क्या डाल करूँगी ना, चीनी डाल दूँगी। जो भी आप खा रहे हैं ना चीनी, वो इसमें आप ऐड कर दीजिए जितना भी आपको चाहिए, और उसके बाद इसमें पानी ऐड कर दीजिए और बस इसको चला लीजिए अच्छे से, जब तक ये पकने ना लगे और घी छोड़ने ना लगे तब तक आप इसे पकाते रहिए। और देखिए हमारा हलवा बनकर हो गया है तैयार। बहुत ज़्यादा हेल्दी है और सर्दियों में काफ़ी फ़ायदेमंद भी होता है। तो इसको सर्व कीजिए और इन्जॉय कीजिए, बताइए कि कैसा लगा। बिल्कुल सिंपल तरीका, आसानी से झटपट बनने वाला हलवा है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो कई तरीके की रेसिपी हैं, अगर आप चाहें तो मैं आपके साथ आगे शेयर कर दूंगी। तो यहाँ पर मैंने बिल्कुल सिंपल तरीके से हलवा बनाया है और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना था। अब क्या होता है, जैसे हमने खाना बनाया तो हम बर्तनों को जब छोड़ देते हैं ना, तो वो हमारे लिए एक बर्डन बन जाते हैं। दो मिनट लगेंगे, साथ के साथ उसे क्लीन करके आप रख दीजिए और जब वो सूख जाएं उन्हें थोड़ा पोंछ दीजिए और उनकी जगह पर रख दीजिए। हमेशा किचन व्यवस्थित हमारा रहेगा। तो यहाँ पर मैंने ये बर्तन धो दिए हैं। सर्दियों में क्या होता है ना कि गुड़ भी बहुत ज़्यादा खाया जाता है, तो हमारे यहाँ पर इस तरीके से गुड़ मैं लेकर आती हूँ। तो नीचे मैंने न्यूज़पेपर बिछा लिया है, तो ये डलियाँ होती हैं, इनको ना तोड़ना ज़रूरी होता है। तो जब हमें ये लेना है तभी हम इसे तोड़ें, तो ये थोड़ा अच्छा मुझे नहीं लगता है। तो मैं छोटे-छोटे पीस करके ना इसके एक डब्बे में भर के रख लेती हूँ। तो नीचे न्यूज़पेपर बिछा लिया है जिससे कि ज़्यादा गंदगी नहीं फैलेगी और सारे गुड़ों का ना हम छोटे-छोटे पीसेस में इसको तोड़ लेंगे। और इसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसको एक डब्बे में भर के रख लेंगे। मैंने पहले भी डब्बे में भर के रखा हुआ था, लेकिन अब वो ख़त्म हो रहा था तो मैंने और तोड़ के उसमें डाल दिया।
तो इस तरीके से हमने ना अपना काम थोड़ा आसान कर लिया है। हर बार जब यूज़ करना है तभी तोड़ो और तभी उसका यूज़ करो, तो वो चीज़ें ना बहुत ज़्यादा हमें आलस देती हैं और कई बार हम बचते भी हैं। इस तरीके से काम करके रख देंगे ना तो जब ज़रूरत पड़े तुरंत निकालिए और उसका यूज़ कर लीजिए। डब्बे वगैरह को भी अच्छे से पोंछ कर हम रख देंगे और हमारा किचन भी हमेशा क्लीन व्यवस्थित रहेगा, काम भी रहेगा, मैनेज रहेगा और हमें समय भी मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा।